रेस्ट हाउस के सामने लोडिंग पिकअप वाहन ने स्विफ्ट कार में मारी टक्कर, दो लोग घायल, कार हुई क्षतिग्रस्त। खबर पोहरी थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले रेस्ट हाउस के सामने की है, जहां देर रात लोडिंग वाहन ने स्विफ्ट कार में जोरदार टक्कर मार दी, जिसमें कार में सवार दो लोग घायल हो गए, जबकि कार पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गई। जहां गनीमत रही कि कार में सवार लोग एंगल की चपेट में नहीं आए, जिससे कोई भी हताहत नहीं हुआ। जानकारी के अनुसार देर रात एक लोडिंग पिकअप वाहन श्योपुर में से shivpuri की ओर आ रही थी, जबकि स्विफ्ट कार shivpuri से पोहरी की ओर आ रही थी, जहां रेस्ट हाउस के सामने आमने जोरदार भिड़ंत हो गई। भिड़ंत इतनी तेज थी कि दोनों वाहन क्षतिग्रस्त हो गए। वहीं कार में सवार ऋतुराज वर्मा व अरविंद वर्मा को हल्की चोटें पहुंची हैं, जहां राहगीरों के माध्यम से पोहरी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया है। संवाददाता धर्मेंद्र शर्मा की रिपोर्ट।
नाम है आपका?
अभिषेक वर्मा।
तो ये एक्सीडेंट वगैरह कैसे क्या हो गया?
अरे हम लोग shivpuri से आ रहे थे तो एकदम जो सामने से जो पिकअप गाड़ी आ रही थी उसने एकदम तेज रफ्तार में हमारे ऊपर गाड़ी चला दी। हमने कंट्रोल बहुत किया था गाड़ी को बचाने के चक्कर में, लेकिन वो सीधी घुस गई हमें।
अच्छा आप ही चला रहे थे कैसे?
हाँ गाड़ी में रहा था।
तो रिपोर्ट वगैरह कर दी गई थाने पे?
नहीं, अब जा रहे हैं हम लोग।